हे दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम आर्यन जायसवाल है और आप सभी को पता है कि पिछले छः महीनों से मैं 2021 B.ED की जो तैयारी आप सभी को करवा रहा हूँ और इसके अलावा 2020 की मैंने तैयारी करवाई थी, 2019 की मैंने तैयारी करवाई थी। और आप लोग बार बार बहुत सारे आप लोग के सवाल आप लोग को जब मैं पढ़ाता हूँ, जब मैं कोई क्लास लेता हूँ तो उसमें आते रहते हैं, तो बहुत सारे आपके सवाल जो आते रहते हैं तो उन सवालों को मैं लेकर के आया हुआ हूँ। और यहाँ पर काफ़ी सारे लोग EXAM DATE को लेकर परेशान हैं, तो उनकी डाउट भी क्लियर करेंगे। पासिंग मार्क, कट ऑफ कितना हो सकता है उसको भी लेकर एक छोटा सा वीडियो वैसे मैं पहले बता चुका हूँ, फिर भी मैं आपको जो मेरे नए स्टूडेंट जुड़े हुए हैं उनको मैं फिर से एक बार जो एक आइडिया देना चाहूँगा कि क्या-क्या चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये तो आपको यहाँ पर ये B.ED जो लेकर के जो कुछ आपके एफ ए क्यू हैं, जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है, ये आपको वहाँ पर उनकी वेबसाइट पर तो देखने को मिल ही जाएगा कि पेमेंट नहीं हो रहा था, ये सब चीज़ें नहीं हो रही थी, पिछले सत्र की फ़ीस कब वापस मिलेगी। तो ये सब चीज़ें मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, इसका पीडीएफ मैं आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप पर वैसे पहले भी मैंने दे दिया है बट फिर से मैं प्रोवाइड कर दूंगा। तो आज यहाँ पर सिंपल सी बात करेंगे कि कुछ चीज़, कुछ चीज़ों के बारे में। पहली बात तो हम लोग बात करेंगे EXAM DATE को लेकर के, ठीक है। अब देखो EXAM DATE की अगर हम बात करते हैं, पिछले बार मैंने आपको अच्छे से बताया था, इस बार मैं फिर से एक बार क्लियर करना चाहूँगा EXAM DATE को लेकर। जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं पहले वो जान लें। तो भाई अभी तक, अभी तक जो EXAM DATE है वो आपका कितना तारीख है, 19 मई ही है। अभी आप देख सकते हैं ENTRANCE EXAM DATE उनके ऑफिशियल वेबसाइट पर 19 मई है, इसमें कोई भी छेड़छाड़ नहीं किया गया है। अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं भाई, अभी देखिए दो अभी अप्रैल में एग्ज़ाम होना था, बहुत सारे एग्ज़ाम सबके होने थे, जैसे कि आपका हो गया टीचर भर्ती वाला, जो जूनियर भर्ती वाला जो भर्ती थी उसके भी EXAM DATE को अप-, मई में कर दिया गया है। बहुत सारे EXAM DATE जो आगे बढ़ रहे हैं। अब आप लोग का सबसे बड़ा सवाल बनता है कि क्या सर B.ED का भी EXAM DATE बढ़ेगा? तो अभी देखिए एग्ज़ाम है आपका 19 मई को, 19 मई में अगर कम से कम देखा जाए तो एक महीने, महीने से ज़्यादा का आपके पास समय है अभी इसमें। तो अभी इसका EXAM DATE बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा वो डिपेंड करता है कि मई में क्या कंडीशन रहने वाला है, कोरोना का क्या कंडीशन रहने वाला है या, अ, वैक्सीनेशन का क्या कंडीशन रहने वाला है, उन सब चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है कि भाई आपका EXAM DATE जो आगे बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा। बट जिस तरह से इस तरह कंडीशन देखा जा रहा है, मैं एक अपना आइडिया बता रहा हूँ और अब सब चीज़ों को मैं देखते हुए एक चीज़ बता सकता हूँ कि EXAM DATE बढ़ने की बहुत ज़्यादा उम्मीद है। क्यों? पहला रीज़न क्या है भाई, मैं रीज़न के साथ आपको बताऊँगा कि EXAM DATE क्यों बढ़ सकता है। सबसे पहला रीज़न ये है कि अभी बहुत सारे जो ग्रेजुएशन वाले हैं उनके एग्ज़ाम नहीं हुए होंगे, बहुत सारे ऐसे जो ग्रेजुएशन लास्ट ईयर में हैं उनके एग्ज़ाम अभी तक नहीं हुए हैं, तो काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जिनके एग्ज़ाम नहीं हुए हैं। तो एक तो सबसे बड़ा रीज़न यही बन जाता है कि भाई एग्ज़ाम नहीं हुआ है, इस वजह से जो है, अ, क्या बोलते हैं 19 मई वाला जो EXAM DATE है आगे बढ़ सकता है। बहुत सारे लोग के क्लैश कर रहे होंगे कि मेरा एग्ज़ाम जो है 19 तारीख को ही है, तो एमए का एग्ज़ाम 19 तारीख को ही है या ग्रेजुएशन का एग्ज़ाम जो 19 तारीख को ही है, तो एक ये रीज़न हो सकता है। तो EXAM DATE के बारे में मैंने आपको बता दिया। तो एक बार फिर से मैं आप लोग को ये, ये मत पूछिए बढ़ गया कि नहीं बढ़ गया, तो मैंने क्लियर करके बता दिया है, बढ़ भी सकता है, नहीं भी बढ़ सकता है। बढ़ने के चांस ज़्यादा हैं, 80 से 90% चांस है EXAM DATE बढ़ने के, आगे होने के, तो उसके लिए परेशान बिल्कुल भी मत होइएगा। अब यहाँ पर हम लोग बात करेंगे इसके बारे में भाई। अब सबसे बड़ी बात सेफ स्कोर, सेफ स्कोर को लेकर के बहुत सारे लोग यहाँ पर पूछते रहते हैं सेफ स्कोर सर जी क्या हो सकता है। तो भैया सेफ स्कोर को लेकर के देखिए, बहुत सारे फैक्टर सेफ स्कोर की अगर हम बात करते हैं तो बह बहुत सारे जो फैक्टर हैं इसके ऊपर वर्क करते हैं। पहला फैक्टर ये होता है कि एग्ज़ाम में आपके जो क्वेश्चंस हैं उनका लेवल क्या है, किस तरह का क्वेश्चंस आपके पेपर में जो है पूछा गया है, तो आपका पहला फैक्टर ये होता है। सेकंड फैक्टर ये होता है कि सेफ स्कोर का, कि जैसे कभी-कभी क्या होता है ना कि कभी-कभी आप लोग क्या होता है कि बहुत ज़्यादा सरल पेपर आ गया तो सेफ स्कोर बहुत ज़्यादा हाई चला जाएगा, बहुत ज़्यादा कठिन पेपर आ गया तो सेफ स्कोर अपने आप ऑब्वियस सी बात है कम हो जाएगा। बट ये मान के चलिए आप कोई भी स्टेट से हो, साठ परसेंट जितने भी नंबर का आपका पेपर होता है, साठ परसेंट मिनिमम कोशिश करिएगा कि मिनिमम साठ परसेंट प्लस लेकर के आए तो आपको आराम से गवर्नमेंट सीट जो है मिल जाएगा। अब आप साठ परसेंट निकालना तो आपको आता है ना, जैसे मान लीजिए चार सौ नंबर का पेपर है तो <coughs> चार सौ का साठ परसेंट निकालेंगे तो आपका लगभग कितना आ जाएगा, दो सौ चालीस नंबर आ गया। यानी कि सेफ स्कोर मान के चलिए कि दो सौ चालीस से ज़्यादा नंबर लेकर के आते हैं तो आपका वहाँ पर वो सेफ स्कोर रहने वाला है। ठीक है, ये चीज़ मान के चलेगा। ये तो हो गया भाई सेफ स्कोर को लेकर के सवाल। और कौन-कौन से सवाल आप सवाल आपके बनते हैं कि सर बहुत सारे लोगों को निगेटिव मार्किंग को लेकर के सवाल बन रहा है। निगेटिव मार्किंग, देखो भाई निगेटिव मार्किंग है या नहीं है। अब देखो यहाँ पर मैं अगर आपको बताऊँ कि इस बार जो B.ED का जो इन, इनका जो गाइडलाइंस आया था, जो जनरल गाइड गाइडलाइंस इनका आया हुआ था, उसमें जो इन्होंने साफ-साफ क्लियर कहीं पर लिखा नहीं है कि भैया क्या बोलते हैं आपका निगेटिव मार्किंग होगी कि नहीं होगी। लेकिन मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर 99%, ठीक है, मैं आपको बता रहा हूँ ninety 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 nine percent chance है नेगेटिव मार्किंग होगी, एक बटे तीन होगी। अभी एक बटे तीन का मतलब क्या होता है, मैं आपको एक सिंपल सा, काफ़ी लोग को यही नहीं पता भाई एक बटे तीन आखिर में होता क्या है। जैसे मान लीजिए आपने दस क्वेश्चन किए, दस क्वेश्चन आपने क्या कर दिए, आपने वहाँ पर हल करके आए हैं। दस में से मान लेते हैं, दस में से मान लेते हैं आपने जो है आपका एक क्वेश्चन कितने नंबर का है, दो नंबर का है, दो नंबर का एक क्वेश्चन है ना, तो मान लेते हैं आपने इन दस में से नौ क्वेश्चन आपके क्या कर दिए, सही कर दिए। आपने कितने क्वेश्चन सही कर दिए भाई, नौ क्वेश्चन सही किए, तो आपको अट्ठारह नंबर मिल गया। लेकिन एक क्वेश्चन आपने जो है गलत कर दिया तो आपका एक बटे तीन यानी कि पॉइंट थ्री थ्री नंबर आपका जो है कट जाएगा, पॉइंट थ्री थ्री नंबर कट जाएगा। समझ में आ रहा ना, समझ में आया कि नहीं समझ में आया? एक और सबसे अच्छा एग्जाम्पल देते हैं। मान लीजिए आपने नौ सही ना करके आपने सही सात सही कर दिए, तो सात में से आपको सात सात दूना चौदह नंबर मिल गया। अब तीन क्वेश्चन आपने गलत किए तो एक नंबर आपका कट जाएगा, यानी कि आपको पंद्रह नंबर मिलेगा। इस चौदह में से एक गया तेरह नंबर मिलेगा। इस तरह से आपका माइनस मार्किंग जो आपका यहाँ पर काउंट होता है। तो ये तो हो गया भाई माइनस मार्किंग को लेकर के कि यहाँ पर ये हो जाएगा। अब यहाँ पर एक मतलब एक कॉमन सा क्वेश्चन है जो बहुत सारे लोग को मतलब पता होता है, लेकिन अभी भी मेरे पास कमेंट आते हैं, कमेंट आते हैं, मैसेज भी आते हैं कि मैं सर आर्ट साइड से हूँ, क्या मेरा रीजनिंग में रीजनिंग पूछा जाएगा मेरे पेपर में? तो बिल्कुल सही बात है, रीजनिंग जो है चाहे आर्ट से हो, चाहे कॉमर्स से हो, चाहे साइंस से हो, रीजनिंग आएगा ही आएगा।
मैथ किसके लिए आता है? मैथ, देखो मैथ में दो तरह का मैथ होता है, एक आपका अंक गणित होता है, एक एडवांस लेवल का मैथ होता है ट्वेल्थ लेवल का। तो मैथ पहली बात तो सिर्फ और सिर्फ साइंस वालों का आएगा, जो साइंस साइड से हैं उनका सिर्फ मैथ आता है। वो भी कौन सा मैथ आता है, जो हाई स्कूल के बाद आपने इलेवेंथ में ट्वेल्थ में जो आपने मैथ पढ़ रखी है वो आपका मैथ उसमें आता है। बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं, कब जैसे लास्ट ईयर जो है कुछ बीस क्वेश्चन के आसपास आया था, तो आप ये मान के चलिएगा आपका बीस क्वेश्चन, पच्चीस क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन, पंद्रह से बीस पच्चीस के बीच में आपका जो है मैथ आता है। सिर्फ और सिर्फ किसके लिए, मैं आपको एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, साइंस साइड वालों के लिए जो मैथ आता है। एक तो ये क्वेश्चन आपका पूछा जाता है। सेकंड आपका आता है कि सर जी मुझे मैं मैं साइंस साइड से हूँ, मैं आर्ट साइड से हूँ, मैं कॉमर्स से हूँ और मैं जो है किससे हूँ भाई, मैं एग्रीकल्चर से हूँ। तो इनके लिए जो अलग से, इनके लिए जो है क्या सबके पेपर अलग-अलग होते हैं, तो इन सब के लिए 150 क्वेश्चन, यूपी बीएड की अगर हम बात करते हैं तो 150 क्वेश्चन सेम होते हैं, कॉमन होते हैं, लेकिन बचे हुए जो आपके 50 क्वेश्चन होते हैं वो सबके लिए अलग-अलग होते हैं। ये 50 क्वेश्चन आर्ट साइड में अलग आता है, साइंस साइड में अलग आता है, कॉमर्स में अलग आता है, एग्रीकल्चर में आपका अलग आता है। तो एक तो ये आपका सब बन गया। बुक्स कौन-कौन सी पढ़ सकते हैं, बहुत सारी बुक्स मार्केट में अवेलेबल हैं। प्रभात प्रकाशन की एक बुक मैंने आपको कई बार बताया है, मैंने एक बुक बताया आपको सभी को, अग्रवाल की बुक आती है। अरिहंत में थोड़ा सा डाउट रहता है मुझे आंसर की को लेकर के, बट हाँ स्टडी मटेरियल अगर आप स्टडी बुक लेना चाहते हैं तो स्टडी बुक आप अरिहंत की ले लो, सबसे बेस्ट मुझे स्टडी बुक अरिहंत की लगती है। इसके अलावा मेरी खुद की हिंदी की बुक है, अगर आप हिंदी की बुक मेरी खुद की लेना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी लिंक दे दिया है, आप लोग उस हिंदी की बुक को, मेरी वाली बुक को पढ़ सकते हैं, वहाँ से अपनी तैयारी जो है और ऊपर तक पहुँचा सकते हैं। ये तो हो गया आपका ये सवाल। और आपके क्या डाउट बनते हैं भाई, जो भी आपके डाउट बनते हैं मैंने आपको यहाँ पर लेकर के रखे हुए हैं, वो सब चीज़ें मैंने आपके यहाँ पर रखी हुई हैं। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारे लोग की, देखो बहुत सारे लोग का ये भी प्रश्न बनता था, सर मैं अंतिम वर्ष में हूँ, अध्ययनरत हूँ, क्या मैं बीएड की परीक्षा में बैठने के पात्र हूँ? तो भाई ये ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने देखिए डाउनलोड किया है, वहाँ पर लिखा गया है हाँ, ठीक है, वहाँ पे हाँ लिखा गया है। इसके अलावा काफ़ी लोग के सवाल रहते थे, मैं अन्य पिछड़ा वर्ग से हूँ, मैं महिला हूँ, विवाहित हूँ, मेरे पति अनुसूचित जनजाति श्रेणी के हैं, मुझे ऑनलाइन आवेदन पत्र में कौन सा प्रमाण पत्र अपलोड करना होगा? तो जाति प्रमाण पत्र पिता का लगेगा और ऑनलाइन आवेदन में अपना अन्य पिछड़ा वर्ग जो है कर सकते हैं। मतलब इस तरह के जो भी आपके क्वेश्चन बन रहे थे विकलांगता के लिए चालीस परसेंट न्यूनतम है, जो भी आपके डाउट हैं इस पीडीएफ में आपको बहुत सारे डाउट आपको क्लियर हो जाएंगे। तो मैंने आपको बहुत सारे डाउट आपके जो भी हो सकते थे मैंने यहाँ पर आपको क्लियर करने का प्रयास जो है किया है। अब आपका ये फ़र्ज़ बनता है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर करना है और आपके जो भी डाउट बनते हैं, जो भी कुछ आपके डाउट बन रहे हैं तो आप इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज करिए, इंस्टा पे आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा, ठीक है। तो इंस्टा पे आप लोग मैसेज कर लीजिएगा, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम की लिंक जो है देखने को मिल जाएगी। तो ये आज का ये वीडियो कैसा लगा आप लोग को कमेंट करके जो बताइएगा। कुछ भी अपडेट होती है, छोटी से छोटी या बड़ी से बड़ी कोई भी अपडेट होती है, मैं आपको उस अपडेट के माध्यम से आप लोग को जो नई नई चीज़ें हैं प्रोवाइड करने का प्रयास करूँगा। तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।